भारत गौराव अचारे श्री पुलक सागर जी गुरुदेव के प्रवचन और लेटिस्ट धार्मिक भजन वे कारेकरम निशूलक देखने वे सुनने के लिए हमारी यूट्यूब चैनल जीन चरण मीडिया को आज ही सब्सक्राइब करें और सबसे पहले देखने के लिए बैल आइकन पर क्लिक ज़रूर करें व्यक्ति दुनिया में अकेला ही आता है और जब इस दुनिया से जाता है तो अकेला ही जाता है इस आने और जाने के सफर में अपनी नई मंजिल की तरफ बढ़ने में मृत्यू के बात की यात्रा करने से पहले जनम मरण की स्त्रंखिला के बीच हम लोग जिस परिवेश में रहते हैं जिसमें उठते हैं बैठते हैं चलते हैं खाते हैं पीते हैं अपने व्यक्तित्त का निर्मान करते हैं उसका नाम समाज हुआ करता है ध्यान रखें हमारा समाज मानव समाज है केवल इंसानों के समूह का नाम समाज नहीं होता जहां सो पचास लोग बैठ जाएं उसे ही समाज नहीं कहते हैं बलकि भाई चारे प्रेम और सोहार्द का नाम समाज हुआ करता है कुछ इट पत्थरों को इखटा करने से मकान नहीं बन जाता है उन इट पत्थरों को सुनियोजित तरीके से बिवस्थित जो जमाना जानता है ऐसा कोई कलाकार ही मकान का निर्मान किया करता है और जो हमारे परिवार के समाज के रिस्तों को बेवस्तित रखना जानता है जो हमारे आत्मीता के संबंधों को जोड़ना जानता है एक वात याद रखना जब इट से इट जुड़ती है तो मकान बनता है रिस्ते से रिस्ते जुड़ते हैं तो परिवार बनता है और दिल से दिल जुड़ते हैं तो समाज का निर्मान हो जाया करता है भाई इतना इस ध्यान रखना अपने जीवन में जब दो अचेतन बस्तुएं जुड़ती हैं तो कोई ना कोई आकार जरूर बना करता है हम तो चेतन लोग हैं यदि हम आपस में जुड़ जाएं तो एक आदर समाज की स्थापना हो जाया आओ आज बैठकर एक आदर समाज की स्थापना करें आज का जो विशय है ना तो परिवार से संबंध है इसका ना व्यक्ती से संबंध है आज का बिशे तो समाज और समूँष से संबंधित बिशे है ध्यान रखिए इक ऐसे समाज का निर्माण करें इक ऐसा तीर्थ बनाएं इक ऐसी संकल्पना को साकार करें जुआने वाले युख के लिए एक मिशाल बन करके खड़ी हो जाएं मान्यवर भगवान महावीर ने चार तीर्थ बनाए उन्होंने अपनी जिन्दगी में कोई बहुत बड़े तीर्थों का निर्माण नहीं किया महावीर के नाम से जितने तीर्थ हमने बनाए सायद महावीर ऐसा एक भी तीर्थ नहीं बना पाए राम के नाम से जितने तीर्थ बने है सायद राम ने अपने जीवन में एक भी तीर्थ नहीं बनाया होगा महावीर ने एक भी तीर्थ नहीं बनाया कुष्ण ने एक भी तीर्थ नहीं बनाया लेकिन एक बात ध्यान रखना ये लोग तीर्थों का निर्माण नहीं करते बलकि ये वो महान लोग है जहां चरण रख देते हैं वो इस्थान अपने आप तीर्थ बन करके खडा हो जाया करता इन्हें तीर्थ तीर्थ हमने बनाए कुछ तीर्थ तीर्थ अंकरोंने बनाए एक बात आदमी को सोच लेना है कि भगवान महावीर ने जो तीर्थ बनाए है उसमें इट पत्थरों की जरूरत नहीं पड़ा करती है उसमें सिमेंट और गारे की जरूरत नहीं है उसमें जमीन के तुकड़ों की आवश्यक्ता नहीं है महावीर ने जो तीर्थ बनाएं उसमें पैसों की जरूरत नहीं उसमें तो प्रेम की जरूरत हुआ करती है आत्मीता की जरूरत हुआ करती है मनुष्ट जो तीर्थ बनाता है वो इट पत्थर चूने सिमेंट से बनते हैं लेकिन परमात्मां जो तीर्थ बनाता है वो आत्मीता और प्रेम के रंग में रंग करके बनाया। महावीर ने चार तीर्थ बनाये। हमने भी बहुत से बनाये। सम्मेथ सिखर बनाया। गिरनार बनाया। पावापुर बनाया। चंपापुर बनाया। अश्टापद बनाया बैश्णव परंपरा ने अयुध्या बना दी बैश्णव परंपरा ने कासी बना दी मतुरा को तीर्थ बना दिया बहुत सारे तेर्थ मुशल्मानों ने मक्का मदीना को तीर्थ बना के रख दिया लेकिन मैं आप से कहता हूँ मेरे भगवान ने भी एक तीर्थ का निर्मान किया है और उन्होंने एक ही तीर्थ नहीं बनाए उन्होंने चार साश्वत तीर्थों का निर्मान किया है और वो चार साश्वत तीर्थ यदी महावीर के बनाए हुए है तो इट पत्थरों से नहीं बने मेरे भाई वह तीर्थ यदी बने हैं तो मुनी आरी का स्रावक स्रावी का ये महावीर के बनाए हुए चार साश्वत तीर्थ है उन्होंने मुनी आरी का स्रावक स्रावी का ये चार तीर्थों का निर्मान किया है महावीर ने साधू साध्ध भी उस्रावक स्राविका जैसे तीर्थ बनाए मान्यवर समाज भी एक तीर्थ है जितने लोग यहां बेटे वह भी एक तीर्थ है संत भी एक तीर्थ है सादवी भी एक तीर्थ है और इनको जो मानता है बुस्रावक और स्राविका भी एक तीर्थ के समान हुआ करते हैं ये चलते फिरते तीरथ है ये इस्थाई नहीं है ध्यान रखना पथर के तीर्थों का तो जीन धार किया जाता है लेकिन महावीर के तीर्थों साश्ष तीर्थ रहा करते हैं ये कभी भी जीन सेण नहीं पड़ा समाज भी एक तीर्थ है मानिए आप से निवेदन है ऐसी समाज का निर्माण करें जिसका धरातल अइंसा और अपरिग्रह से जुड़ा हो जिसका चिंतन जीयों और जीनेदों से जुड़ा हो जिसके हरदे में करुणा धड़कती हो और जिसके नैनों में दया वरसती हो वो महावीर का शाश्ष तीर्थ हुआ करता है लोगों ने कहा कि जैन कौन हुआ करता है तो मैं पुलक सागर कहता हूँ कि जिसके घर का रसोई घर सूरज डूबते ही बंद हो जाता है और जब तक शूरे उदय नहीं होता उसका रसोई घर ना खुले तो समझना वो जैन का घर है जैन का परिवार है जिसके घरों में पानी चानने के चनने लगे रहते हो समझना वो किसी जैन का घर हुआ करता है और जिसके घर में संतों के आहार होते हो समझना वो किसी जैन का घर हुआ करता है आपके रसोई घर सांज डलते ही बंद हो जाना चाहिए